इस वीडियो में हम लोग जानेंगे Article 204 के बारे में। ये आर्टिकल बताता है Appropriation बिल्स के बारे में। Appropriation Bill क्या होता है, इसका क्या-क्या प्रावधान है इस अनुच्छेद में, उसके बारे में हम लोग जानेंगे इस वीडियो में। ठीक है, सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं 203 के बारे में। Article 203 क्या बताता है कि अगर सरकार को कंसोलिडेटेड फंड से अगर पैसा निकालना होता है, तो अगर खर्चा करना है तो उसके लिए Article 203 के अनुसार उसको असेंबली में एक नॉर्मली बिल को पेश करना पड़ता है, बट असेंबली वाले जो विधायक थे उस पर वोटिंग वगैरह नहीं करते हैं। तो नॉर्मली एक बिल पेश होगा और उसके बाद हो सकता है कि विधायक लोग उस पर चर्चा करें, लेकिन उस पर वोटिंग वगैरह कुछ नहीं होगा, तो ये बिल पास हो जाएगा। तो जैसे ही ये बिल पास हुआ Article 203 के अनुसार, उसके बाद क्या होगा, सरकार एक बिल लाएगी, वो बिल का नाम होगा Appropriation Bill. तो Appropriation Bill क्या होता है, नॉर्मली जब पैसा निकाला जाता है सरकार के द्वारा खर्चा के लिए कंसोलिडेटेड फंड से, उसमें अगर वोटिंग वगैरह नहीं होता है और वो पास हो जाता है, उसके बाद Appropriation Bill आता है नॉर्मली इसको पास करने के लिए। अब वो किस किस चीज़ का खर्चा निकाला जा सकता है उससे, सबसे पहले तो जो, जो विधानसभा था या जो विधान परिषद था, उन दोनों से जो मंजूरी मिला है, सरकार जो बताई कि देखिए इस बार हम लोग का 10,000 करोड़ रुपया का खर्चा है, तो 10,000 करोड़ का खर्चा के लिए सरकार अपना जो स्टेटमेंट है वो असेंबली में प्रस्तुत कर दिया गया, विधायक लोग उस पर वोट नहीं किए बट वो पास हो गया वहाँ से। उसके बाद Appropriation Bill में बताया जाएगा कि इतना पैसा हम लोग को निकालना है, तो Appropriation Bill के तहत ये दर्शाया जाएगा। उसके बाद दूसरा ऑप्शन क्या होगा Appropriation Bill में, कि जो स्टेट का जो फंड था, जो जिसमें पैसा रखा जाता है, वहाँ से जो भी खर्चा निकाला जाएगा सरकार के द्वारा वो, लेकिन जो सरकार बताई है कि हमको 10,000 करोड़ रुपया चाहिए, उतना ही खर्चा निकाला जा सकता है इस Appropriation Bill के तहत, उससे ज़्यादा एक रुपया नहीं। ठीक है, उसके बाद तीसरा इसमें प्रावधान क्या है कि अगर कोई भी बिल आएगा आने वाले समय में और उसमें अगर अमेंडमेंट किया जाएगा और ये बताया जाएगा कि जो फंड था, स्टेट का जो फंड है, उससे पैसा हम लोगों को निकालना है, तो वैसा अगर कुछ भी बिल अगर आएगा या अमेंडमेंट या उसमें कुछ चेंजेस लाया जाएगा तो वो मंजूर नहीं किया जाना चाहिए। अगर मान लेते हैं कि सरकार बोली कि 10,000 करोड़ में 5,000 करोड़ रुपया हम लोग हॉस्पिटल बनाने के लिए निकाल रहे हैं, तो अगर बाद में फिर सरकार बोले कि नहीं 5,000 करोड़ रुपया हॉस्पिटल के लिए नहीं, हम सड़क बनाने के लिए कर रहे हैं, तो ये मंजूर नहीं किया जाना चाहिए। और जो व्यक्ति वहाँ पर बैठा हुआ है, मतलब नॉर्मली स्पीकर या चेयरमैन, उनका जो भी डिसीजन होगा वो एक तरह से फाइनल माना जाएगा, उस पर फिर कोई उंगली नहीं उठाया जा सकता है। तो ये आर्टिकल काफ़ी ज़्यादा अपना अपना इस पे है कि अगर सरकार अगर चाहे तो स्पीकर को बोल के, या स्पीकर अगर चाहे तो जिस हिसाब से वो, वो समझेंगे किसी बिल को कि हाँ इसमें जो खर्चा हो रहा है, जो खर्चा सरकार मांग रही है वो दूसरे जगह के लिए हो रहा है, तो वो सच है, सही है या नहीं है, तो वो सब किसका डिसीजन होना चाहिए, स्पीकर का, या ऐसा कोई व्यक्ति जो कि उस सीट पर बैठा हुआ है स्पीकर के सीट पर, जैसे डिप्टी स्पीकर हो सकता है या कोई और व्यक्ति हो सकता है। ठीक है, तो ऐसा व्यक्ति का फैसला जो है वो फाइनल माना जाएगा। उसके बाद आखिरी प्रावधान क्या है इसमें, Article 205 के अनुसार क्या होता है कि सप्लीमेंट्री ग्रांट, मतलब कि सरकार अगर चाहे और उनको लगे कि हाँ दस हज़ार करोड़ रुपया काफ़ी नहीं था और हम लोग को कुछ और चाहिए, मतलब एक हज़ार करोड़ रुपया और चाहिए, तो उसको बोल सकते हैं सप्लीमेंट्री ग्रांट या फिर एक्सेप्शनल ग्रांट। मतलब जैसे कि कहीं सूखा आ गया या फिर कहीं बाढ़ आ गया सरकार के पास, वो सरकार बाढ़ के लिए पैसा नहीं निकाल के रखी थी, या जो सरकार बाढ़ के लिए पैसा निकाल के रखी थी वो कम पड़ गया है, ज़्यादा चाहिए, तो वो सब हो गया एक्सेप्शनल ग्रांट। तो वो सब चीज़ों को अलग हटा के कोई भी extra fund consolidated fund of state जो होता है, जो फंड होता है स्टेट का, उससे नहीं निकाला जाएगा। और जो भी अगर इससे पैसा निकाला जाएगा, इस फंड से अगर पैसा निकाला जाएगा तो वो Article 204 के अनुसार जैसे हम आपको बताएं उसी अनुसार निकाला जाना चाहिए। Article 205 और 206 जिसमें कि बताया गया है सप्लीमेंट्री ग्रांट और एक्सेप्शनल ग्रांट, वो सब चीज़ों को हटा करके कोई भी पैसा इन दो चीज़ के अलावा नहीं निकाला जाना चाहिए। मतलब कि जो सब जो विधानसभा विधान परिषद मंजूरी दिया है वही पैसा निकाला जाना चाहिए, या फिर जो सरकार फंड से अपना खर्चे के लिए निकाल रही है वही पैसा निकाला जाना चाहिए। इस Article के अनुसार यही बताया जा रहा है और यही सब आता है Appropriation बिल्स में। तो हम लोग जान गए Appropriation Bill क्या होता है अच्छी तरीके से, और ये भी जान गए कि इसमें क्या-क्या प्रोविजंस है, ये क्या-क्या किया जा सकता है इस बिल के साथ, एंड Article 204 क्या बता रहा था, तो यही बता रहा था। ठीक है, I hope कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा एंड कुछ समझ में आया, इससे, अ, कुछ जानकारी प्राप्त हुआ। सो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इसको लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो चैनल को, and thank you very much.